हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज है स्टोरी टाइम लेकिन आज हम स्टोरी टाइम में कुछ अलग करने वाले हैं। आज आपको स्टोरी सुनाई नहीं जाएगी, आज आप स्टोरी खुद बनाएँगे। तो हर स्टोरी को कोई ना कोई तो लिखता होगा ना, उसे कहते हैं ऑथर। ऑथर वो होता है जो कहानी लिखता है या लिखती है। तो आज आप सब ऑथर बनने वाले हैं। स्टोरी लिखने के लिए हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। हमने पहले कहा कैरेक्टर्स के बारे में पढ़ा था ना, तो हर स्टोरी में कोई ना कोई कैरेक्टर तो होता ही है। तो उन कैरेक्टर्स के बारे में स्टोरी हो सकती है, उन कैरेक्टर्स की फीलिंग्स हो सकती हैं, जैसे हमने पढ़ा था कि शुरू में वो कहानी में दुखी हो सकते हैं, फिर उन्हें बीच में गुस्सा आ सकता है और फिर बाद में वो खुश हो सकते हैं। तो फीलिंग्स बदलती रह सकती हैं। हर कहानी कोई ना कोई जगह होती है, यानी या तो स्कूल में हो सकती है, या फिर जंगल में हो सकती है, या फिर दिन में हो सकती है, रात में हो सकती है, उसे सेटिंग कहते हैं। तो हर कहानी की सेटिंग भी होती है। अब दो और चीजें, हर कहानी में एक प्रॉब्लम तो होती है, यानी कि हो सकता है आपके साथ कुछ बुरा हो जाए, या हो सकता है कोई कुछ अलग ही हो जाए, जैसे कि ऊपर से एलियंस आ जाए, या हो सकता है पूरी दुनिया खतरे में हो और आप बचाने वाले हो। उस प्रॉब्लम को चौथा एलिमेंट सॉल्व करना कहते हैं, यानी सोल्यूशन होता है। यानी कि जैसे आपने देखा होगा किसी ना किसी पिक्चर में, क्रिश में पहले वो सुपर हीरो बनता है और सुपर हीरो बनने के बाद उसकी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम आती है और फिर वो उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है। तो या तो कैरेक्टर खुद ही उन चीज़ों को सॉल्व कर सकता है या फिर कोई और कैरेक्टर के लिए कर सकता है। तो इस तरीके से हम स्टोरी बना सकते हैं। तो चलो इन चारों चीज़ों को यूज करके देखते हैं स्टोरी कैसे बनेगी। यहाँ पर हमें एक पिक्चर दिख, दिख रही है। सबसे पहले तो हम पिक्चर में देखते हैं क्या-क्या है। जितना दिख रहा है, पहाड़ियां हैं, ऊपर क्लाउड्स हैं, तो यानी अच्छा मौसम हो रखा है। कि चिकन दिख रहे हैं, आ, दो बच्चे दिख रहे हैं जो बहुत खुश हैं, उनके पीछे एक बिल्ली है। बच्चों ने शायद बास्केट को टोपी बनाकर भी पहन रखा है और ये शायद खेत की जगह लग रही है। तो आप पिक्चर देख ली, तो आप स्टोरी बनाते हैं। ध्यान दीजिएगा मेरी स्टोरी में कैरेक्टर्स पर, प्रॉब्लम पर और सोल्यूशन पर।
तो इस कहानी में दो बच्चे थे, चिंकी और उसका भाई राहुल। चिंकी और राहुल की एक बहुत अच्छी दोस्त थी टिमटिम। टिमटिम एक बिल्ली थी। टिमटिम, राहुल और चिंकी रोज घूमने जाते थे। वो रोज सुबह के आठ बजे उठते थे, पहाड़ों पर जाकर चढ़कर आते थे, अच्छी ताजी हवा लेकर वापस नीचे आते थे, खेलकर अपने मम्मी पापा की मदद करते थे अपने खेत को चलाने में। लेकिन एक दिन क्या हुआ, वो दोनों टिमटिम के साथ पहाड़ों पर गए। पहाड़ों पर अचानक से एक भेड़िया, फॉक्स आ जाता है और वो टिमटिम को ले जाता है। राहुल और चिंकी बहुत डर जाते हैं, दे गेट वेरी स्कैर्ड और वो भाग जाते हैं। पर फिर उन्हें बहुत बुरा लगने लगता है, वो सैड फील करने लगते हैं कि उन्होंने टिमटिम को ऐसे छोड़ दिया जो उनकी बहुत अच्छी दोस्त थी। टिमटिम रोज उनके साथ उठती थी, टिमटिम रोज उनकी मदद करती थी और उन्हें बहुत बुरा लग रहा था कि वो ऐसे छोड़कर आ गए उसे। तो उन्होंने क्या करा, अपने मम्मी पापा के पास गए और उन्होंने बोला कि ऐसा ऐसा हो गया है, भेड़िया भेड़िया टिमटिम को उठाकर ले गया है। अब मम्मी पापा ने क्या किया, मम्मी पापा ने उन दोनों की बात समझी, उन्हें समझाया कि अपने दोस्त को ऐसे छोड़े ना आगे से, और उन्हें पक्का वादा किया वो टिमटिम को वापस लेकर आएँगे। मम्मी पापा गए गाँव वालों के पास और सारे गाँव वाले इकट्ठे हुए। इकट्ठा इकट्ठे होके वह सारे पहाड़ पर गए और उस भेड़ियों भेड़िए को ढूँढने लगे। भेड़िया आसानी से तो नहीं मिलने वाला था, तो एक पहाड़ों पर ही रहने वाले ऋषि मुनि के पास जाकर उन्होंने पूछा कि कहाँ पर जा सकते हैं। उन्होंने बताया कि कहाँ पर भेड़िया मिल सकता है और ऋषि मुनि की बात सही निकली, वहाँ पर भेड़िया मिल गया। जब उन्होंने देखा तो भेड़िए ने अभी भी टिमटिम को कुछ नहीं करा था, तो टिमटिम को वो अभी भी बचा सकते थे। गाँव वाले गाँव वालों ने भेड़िया को किसी तरीके से ट्रिक करा, यानी उसको उलझाया, उसे किसी उसे लालच दिया उन्होंने कुछ किसी और खाने का, जबकि वहाँ पर कुछ नहीं था। ये झलासा देकर गाँव वालों ने टिमटिम को उठाया और सबके सब फटाफट भागे।
कुछ देर बाद ही भेड़िए को एहसास हुआ कि उसके साथ क्या हुआ है और वो आगे पीछे देखने लगा। देखा तो सब टिमटिम को लेकर चले गए थे। भेड़िए का बेवकूफ़ बन गया था। भेड़िए को बहुत गुस्सा आया। वो देखने लगा आगे कि कहाँ हैं गाँव वाले और वो जाके उन्हें डराए, पर सारे गाँव वाले जा चुके थे। तो भेड़िया कुछ नहीं कर सकता था। अब मम्मी पापा गाँव वालों के साथ लाते हैं टिमटिम को। उसे देखकर राहुल और चिंकी बहुत खुश हो जाते हैं। वह तीनों नाचते हुए फिर से अगले दिन पहाड़ों पर जाते हैं, पर इस बार ध्यान रखते हैं भेड़िए से बचने के लिए। इस तरीके से वो तीनों वापस मिल गए और वह बहुत खुश थे। तो आपने देखी मेरी स्टोरी? मैंने तीनों चीजों का यूज किया। मेरी स्टोरी में तीन कैरेक्टर थे, राहुल, चिंकी, टिम टिम। टिम टिम के साथ एक दिक्कत आ जाती है, यानी कि भेड़िया उसे उठा ले जाता है। और सोल्यूशन क्या था? गाँव वाले जाकर बचाते हैं टिम टिम को। इस तरीके से पूरी कहानी बन गई। अब आपको क्या करना है, चार पिक्चर्स है, इन चार पिक्चर्स को देखकर आपको अपनी कहानी वहाँ बनानी है। इनमें से कोई भी एक पिक्चर आप चूज कर सकते हैं और चूज करने के बाद उस पिक्चर के को देखिएगा, उसमें कितने लोग हैं, लोग कैसा बिहेव कर रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, कैसी जगह है, हरी भरी है, जंगल है, और फिर अपनी स्टोरी बनाना शुरू कर सकते हैं। अपनी स्टोरी बनाने के लिए वॉइस नोट भेज दें। वॉइस नोट पर अपनी स्टोरी बोले और मुझे भेज दें। ये करने के बाद आपको जितना आप क्रिएटिव हो सकते हैं उतना हो, होना है। आप आगे पीछे और कैरेक्टर्स ऐड कर सकते हैं, अलग-अलग तरीके ला सकते हैं। आपको क्रिएटिव होने की पूरी आज़ादी है और आप उस लैंग्वेज में बना सकते हैं जिसमें आप सबसे कंफर्टेबल हो। तो अगर आपको इंग्लिश में बनानी है तो आप इंग्लिश में भी बना सकते हैं, हिंदी में बनानी है तो हिंदी में भी बना सकते हैं। पहली पिक्चर है ये, दूसरी पिक्चर है ये, तीसरी पिक्चर है ये, चौथी पिक्चर है ये। इन चारों पिक्चर्स को देखने के बाद आपको क्या लगता है? इन पिक्चर्स को पढ़िए और स्टोरी मुझे भेज भेज दीजिए। उम्मीद करती हूँ आपको ये काम करने में बहुत मज़ा आएगा। मुझे तो बहुत मज़ा आया कहानी बनाने में। All the best.